जार्खन उच्चन्याले के समक्ष लोहर दग्गा विधान सभाद छेत्र से निर्वाचित उमिद्वार एवं जार्खन सरकार के मंत्री रामिश्वर उणाओं के निर्वाचन को चुनावती देते हुए पराजित उमिद्वार सुख देव भगत ने जार्खन उच्चन्याले के समक्ष लोहर दायर कर निर्वाचन के बक दायर हलप नामे में कुछ तत्यों को चिपाए जाने का उलेक किया है जिसे देखते हुए माननिय नयमूर्ती अनिल कुमार चौधरी की अदालत में मंत्री रामिश्वर उणाओं को नोटिस जारी कर छह सब्ता में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है इस मामले की अगली सुनवाई छह सब्ता के बाद की जाएगी